आज हम बात करेंगे अपना इम्यून सिस्टम को मजबूत यानी स्ट्रांग कैसे बनाएं। तो ऐसे मजबूत कीजिए अपना इम्यून सिस्टम। शरीर लगातार विभिन्न प्रकार की बीमारियों के वाहक जीवाणुओं के हमले झेलता रहता है। ये हमले नाकाम तभी हो सकते हैं जब हमारे शरीर का किला यानी हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत हो। इस किले को मजबूत करना कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। आइए देखते हैं कैसे। जल, यह प्राकृतिक औषधि है। प्रचुर मात्रा में शुद्ध जल के सेवन से शरीर में जमा कई तरह के विषैले तत्व बाहर निकल जाते हैं और प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। पानी या तो सामान्य तापमान पर हो या फिर थोड़ा कुनकुना। फ्रिज के पानी के सेवन से बचे। रसदार फल, संतरा, मौसमी आदि रसदार फलों में भरपूर मात्रा में खनिज लवण तथा विटामिन सी होता है। प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आप चाहिए तो पूरे फल खाएं और चाहिए तो इनका रस निकाल कर, हाँ, लेकिन रस में शक्कर या नमक न मिलाएं। गिरदार फल। गिरदार फल सर्दी के मौसम में गिरदार फलों का सेवन फायदेमंद होता है। इन्हें रात भर भिगोकर रखने व सुबह चाय या दूध के साथ खाने से आधे घंटे पहले लेने से बहुत लाभ होता है। अंकुरित अनाज। अंकुरित अनाज जैसे मूंग, मोठ, चना आदि तथा भीगी हुई दालों का भरपूर मात्रा में सेवन करें। अनाज को अंकुरित करने से उनमें उपस्थित पोषक तत्वों की क्षमता बढ़ जाती है। ये पचाने में आसान, पौष्टिक और स्वादिष्ट होते हैं। सलाद। भोजन के साथ सलाद का उपयोग अधिक से अधिक करें। भोजन का पाचन पूर्ण रूप से हो, इसके लिए सलाद का सेवन बहुत ज़रूरी होता है। ककड़ी, टमाटर, मूली, गाजर, पत्ता गोभी, प्याज, चुकंदर आदि को सलाद में शामिल करें। इनमें प्राकृतिक रूप से मौजूद नमक हमारे लिए पर्याप्त होता है। हाँ, ऊपर से नमक न डालें। चोकर सहित अनाज। गेहूं, ज्वार, बाजरा, मक्का जैसे अनाज का सेवन चोकर सहित करें। इससे कब्ज नहीं होती तथा प्रतिरोधक क्षमता चुस्त और दुरुस्त रहेगी। तुलसी। तुलसी का धार्मिक महत्व अपनी जगह पे है, मगर इसके साथ ही यह एंटीबायोटिक, दर्द निवारक और प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में भी फायदेमंद होती है। रोज सुबह तुलसी के तीन चार पत्तों का सेवन करें। योग।
योग व प्राणायाम शरीर को स्वस्थ और रोग मुक्त रखने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। किसी जानकार से इन्हें सीखकर प्रतिदिन घर पर इनका अभ्यास किया जाना चाहिए। हंसना जरूरी है। हंसने से रक्त संचार सुचारू होता है और हमारा शरीर अधिक मात्रा में ऑक्सीजन ग्रहण करना चालू करता है। तनाव मुक्त होकर हंसने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ने में मदद मिलती है। धन्यवाद।